हेलो गाई इसा जम बात करने वाले हैं दस दस स्टॉक के बारे में आप लोगों को आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जहां पर आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा कि क्या गरे तो ये वीडियो में यहीं बात करने वाले कि ये दसों की दस स्टॉक में आप वो क्या गरना चाहिए, buy करना चाहिए, sell करना चाहिए, hold करना चाहिए, वो आप लोगों को बताऊंगा, और ये पुरिग-पुरिश सीरीज के अंदर मैं आप लोगों को कोई news होगा, उस stock के regarding वो भी आप लोगों बता दूँगा, क्या आप लोगों को इस company के अंदर कोई result यहां पर से कोई breakout देखने को मिल रहा है, तो भी आप लोगों को इस वीडियो में बता दूँगा, तो ये वीडियो अंतर देखते रहना, इस वीडियो में सारे की सारी चीज़ों के उपर बात करने वाले हैं, long term, short term और medium term के investors को ये वीडियो पूरा देखना है, तो ये वी portion की थी, तो company की यहां पर बात करें, तो यहां पर company के यहां पर आते ही, 1 minute के अंदर आप लोगों को downfall देखने मिल रहा है, 6 month की बात करें, तो आप लोगों को almost flat, आप लोगों देख सेते हो, 4 percent की यहां पर से, अप में देखने को मिल जाता है, और वन year की बात करें, company भी नई नई लिस्टिड है और मार्च के अंदर ही लिस्ट हुई है तो यहां पर से यह इसका हाई की बात करें और लो की बात करें तो आप लोगों को सबसे पहले कंपनी ने हाई लगाया था लगाया था टू थुथाउजंडड ट्वेंट्वोः पीज के आसपास 25 रुपीज के आसपास का और उसके बाद यहां पर से कम्प्नी ने लो लगाया था 1432 रुपी का यहां पर आप लोगों को इस कंपरी के अंदर क्या नहीं करना चाहिए जो आप लोगों को इस कंपरी के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो आप लोगों को अच्छे रिटेन मिलने के चांसेस है पर यह एक चीज़ बता दू कंपनी का इस क्वाटर का जो रिजल्ट था क्वाटर फूर का और आप लोग बोल सकते हूं मार्च क्वाटर का तो वो अच्छा नहीं देखने हो बिला था तो यहाँ पर इसी की वज़े से इस कंपनी के शेर के अंदर प्रेशर देखने हो मिल रहा है और इसी की वज़े से यह कंसलिडेशन सून में अभी चल रहा है मैं अब आप लोगो एक दो शेर लेकर बैठ सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं होगी तो यह चीज़ ज़्याद रखना अभी बात कर लेता है और यह श्चॉक भाग भी गया है यहाँ पर आप लोगो देखोगे तो company । ने यहाँ पर से 5% का return दे भी दिया है जो जो स्टॉक मैंने बताया था उसके बाद से ठीक है और यहाँ पर से नहीं बात करें तो company का जो highest आप लोग देखोगे highest level है वो 9,950 रुपीज का है वो यहाँ पर से आने वाले समय में तोड़ते हुए देखने को मिल सकता है जो यहाँ पर से यह जो share है 7,680 रुपीज के उपर एक दिन की closing दे देता है या एक अवर की closing दे देता है एक कवर की candle की तो आप लोगों को आने वाले समय में 28,000 के उपर की level 8,500 के level देखने को मिल सकते है ठीक है तो यह चीज जयाद रखना आप लोगों को इंडिया माट के अंदर buying करनी है तो अभी थोड़ा wait कर लो आप लोगों को थोड़ा downfall देखने को मिलता है तो buy कर लेना और अभी इस level पर भी buy करते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है आने वाले समय में यह चीज जयाद रखना और downfall देखने को मिलता है तो आप लोगों के पास पैसे होने चीए मालब एक दो तीन share buy करना जाते हो तीन share buy करना जाते हो तो एक अभी करो और यहाँ पर से और गिरावट देखने मिलती है 500 रुपे के आसपस की 300 रुपे के आसपस की तो यहाँ पर से 500 रुपे की ठीक है हर 500 रुपे की गिरावट पर एक share buy करो तो आप लोगों को जादा फाइदा होगा आप न्यूस सेक्शन में ओके देखो यहाँ पर आप लोग देखोगे और वेट आप लोगों मैं दिखा देता हो रुपो तो यहाँ पर आप लोग देखे तो 13 अवर्स पहले ही यहाँ पर से यह रिपोट आईए तो इसी की वज़े से बोल रहा हूँ आप लोगों को इस कंपनी के अंदर आप लोग पास है इस कंपनी का शीर तो आप लोग अभी होल्ड मत करना क्योंकि आप लोग सेल करते हैं तो आप लोग एक बार प्रॉफिट बुक कर लो और यहाँ पर देखो आप लोग प्रॉफिट में हो ना प्रॉफिट में हो तो आप लोग प्रॉफिट बुक कर लो और यहाँ पर से लॉस में हो तो आप लोग होल्ड करना ठीक है लॉस में तो होल्ड करना और प्रॉफिट में तो प्रॉफिट बुक कर लो ठीक है यही मेरी सरला रहेगी क्योंकि यहाँ पर से आने वाले समय में इसका जो शेर की प्राइस आप लोग देखोगे 6 मन्त का चाट पेटन वहाँ पर आप लोग सेम टू सेम सिनारियो देखने मिल रहा है यहाँ पर यह कंपनी यहाँ पर से कंपनी ने यहाँ पर एक बार उपर लिका लीवल दिखा दिया उसके बाद डाउनफोल देखने के एकerson करना है उप Sumire प्रेदा होगा और उसके बाद फिर से नीचे के लिवल पर आता है 31 32 रुपी के आज पास के लिवल पर आता है ये शिर तो फिर से इसके अंदर बाइंग कर सकते हो ठीक है तो ये चीज याद रखना अभी हम बात करें नेक्स शिर के बारे में रेंड इंडेस्ट्री रेंड सही टाइम है 85 रुपीज के आज पास की इसकी यहां पर से ब्रेक आउट देखने हों मिल रहा है 85 रुपीज या 88 रुपीज के आज पास इस कंपने के शिर को बाइंग करते हो तो आप लोगों को इसके अंदर 204 रुपे या यहां पर से 202 रुपे का टार्गेट लेकर के लिए ट्रेडिंग कर सकते हूं तो यह ही आप लोगों को सला रहेगी सेख समय की बात करें तो यह कंपनी यहां पर से आने वाल समय में तूरता हुए देखने को मिलेगा यह चीज याद रखना आप लोगों को इसके अंदर बाइंग करने का यहां पर से अच्छा चल सकते हूं और बाकी दार आपकी मर्जेडिक है अभी बात कर लेता है नेशनल फर्टिलाइजर तो यहां पर इस कंपनी के अंदर भी शॉर्ट टर्म के लिए टार्गेस बता रहा हूं आप लोगों को इस लेवल पर बाय करना है तो कर सकते हूं कोई दिक्कर नहीं है और यहां पर से यह अप मूँ देखो यहां पर आने वाले समय में वन टू टू मंथ के लिए इसके अंदर खोल्ट करके रखना आप लिए पास है तो क्यूंकि जो देखो आप लोगों को मौनसून आने वाले हैं बारिस की सीजन आने वाली है तो वहां पर फर्टिलाइज यह जूब़ी ज़ए of रूपर आप लोग बुल सकते हो कि भाइया की हिगरीबल कोई भी शेयr के पकट सेंदर जसी ने सबर्करतें के बारे में आज की दिन ऊपर सेंदा है hypothesis की तो पर फाइव परसें की दिःसे दितने में लिए खंपणी ने यहां पर से बैतर ही रिटन दिया है फ्टीस की बात करें एड परसें की रिटन होड रहान है और और मन्न की बात करें परफी की र Mir Biatt Over और यह अभी 65 उपसमस लब इसके डबल इसके डबल के ऊपर अभी चल रहा है और डबल से भी जाधा के ऊपर चल रहा है तो आप लोग देखूझे के अंदर आप लोग को मेरे हिसाब से इस कंपनी को लॉंग टम के लिए मतलब पाथ साल के लिए इस कंपनी के अंदर आप लोग इंवेश्टेड रहते हूं तो आप लोगों को मल्टी बैगर रीटन दे सकता ये कंपनी तो ये चीज़े रखना इसके अंदर मैं बहुत ही जल्दी इन्वेश्ट बना सकता हूं और जादा गिरावट देखने को मिल सकती है तो ठीक है तो इसके अंदर आप लोग बाय कर सकते हो लॉंग टम के लिए जो लॉंग टम के इन्वेश्टर से लोगों के लिए बता रहा हूं उसके बाद है केम शुगर केम शुगर की बात करें आज के दिन 20 पर की 30 देखने को मिली थी पीचले दो दिन की बात करें तो कंपनी ने यहां पर से 45 परसें का मुनाफ़ा दे दिया अपने शीरहोलर को तो यह चीज़े अदर ने ऐसे 45-47 परसें का मुनाफ़ा एक ही आ मलब 5 लोग दे दिनों में दे दिया है तो यहां पर आप लोग के तो आ हाँ पर से थोड़े बहुत स्टेप उठाए जा रहे हैं इसी के वज़े से ये शूगर जो मिल्स है शूगर के जो भी स्टॉग है उसके अंतर तेसरी देखने को मिली है तो ये चीज याद रखना आने वाले समय में आप लोगों को ये शूगर के शीर है लॉग टर्म के लिए जो भी लोग इन्वेस्ट कर रहे है उन लोगों को दूर ही रहना अची है जो लॉग टर्म के इन्वेस्टर है क्योंकि मैक्सिमों चार्पिटर देखोगे तो ऐसे बहुत बार ये कपनी अच्छी खबरों के चलते उपर गई है और इसके बाद अच्छी घिरावट भी देखने को मिली है तो ये चीज़ यादर रखना जो लॉग टर्म के लिए इन्वेस्ट करने का सोच रहे है बिल्कुल भी मत करना बहुत ज़्यादा लंबे फर्स सक्ट्रेवरिक है ये चीज़ यादर रखना मेरे को अपने स्ट्राइब मार्केट की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा दूख होगा ना तो ये एंजल ब्रोकिंग के अंदर होगा क्योंकि यहाँ पर से ये कंपनी की जो शेर है ना मैं यहाँ पर से इस लिवल पर या इस लिवल पर बाई करने ही वाला था नहीं लग रहा था कि इसको लेना चाहिए उसके बाद ये अभी 800 रुपे पर चल रहा है 900 रुपे भी जा के आया है ठीक है आप लोग सूच सकते हूँ कंपनी यहाँ पर से कभी-कभी अपने दिल का या अपने दिमाग का भी थोड़ा सूचना चाहिए fundamentals को थोड़ा side में रख कर ठीक है कंपनी के यहाँ पर से growth opportunity बहुत ज़ादा नज़र आ रही है इसी की वज़़ए से यहाँ पर से दीजी देखने को बिल रही है आने वाले समय में जो यहाँ पर कंपनी का अच्छे result आएंगे तो यह कंपनी का जो share की price है 1500 या 2000 रुपे पर आराम से देखने को मिल जाएगी अभी तो इतना बड़ा target नहीं रख सकते पर 1200 का target आराम से आप लोग रख सकते हो आने वाले समय के लिए ठीक है यह चीज़ आद रखना कंपनी के अंदर अभी invest करने का मौका है तो मेरे इसाब से long term के जो investors है उन लोगों को इस कंपनी के अंदर invest कर सकते हो अभी इस level पर भी पर मेरे इसाब से इसके अंदर थोड़ा correction अभी आना चाहिए उसके बाद ही मैं इस कंपनी के अंदर invest करूँगा ठीका है अब यह हम बात कर लेतें next एक डाइवे में यह है गेल पानिया की बात करें तो कल के दिन इस कंपने के result है और is कंपने के result मतलब कार ना तारिक को इस company के result है कोई दिक्कत की बात ही है अभी तक हमारी चनल को सब्स्राइब करके रखो बेल अकन के बेल अकन डबा के रखना तो आप लोगों को लेटेस्ट न्यवीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पहुच जाएंगी ठीक है तो बस एर आज के लिए तना ही गुड झाल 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 झाल